हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे दो तरीके गंदे जूतों को धो करके सुखाने के। बहुत ही आसान तरीका है, झटपट सूख जाता है। अब चाहे कोई भी मौसम हो, सर्दी का समय हो या तो फिर बारिश का समय हो, बिना धूप के बिना फैन के नीचे रखे हुए जूतों को भी आप सुखा सकते हैं। फ्रेंड्स, मौसम का क्या है, मौसम तो आते जाते रहते, लेकिन हमारा काम नहीं रुकता। हमें तो ऑफिस टाइम से जाना होता है, कोई भी घर का काम हो या किसी और काम से बाहर निकलना पड़ता है, या तो फिर बच्चों को कॉलेज जाना पड़ता है। स्पेशली हमारे छोटे प्यारे बच्चों को जिनको स्कूल जाना होता है, उनके शूज़ बहुत ज़्यादा गंदे होते हैं और जल्दी जल्दी गंदे होते हैं, क्योंकि बच्चों को इतना ध्यान नहीं रहता कि किस तरीके से अपने शूज़ को बचा के चलें। और बच्चे स्पोर्ट्स भी खेलते हैं, फिर चाहे वो बारिश का समय हो या फिर ठंडी का समय हो, या इवन वो कीचड़ में भी कई बार चले जाते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा, क्योंकि इसमें हम आपको बताएंगे जैसे दो आसान तरीके जिसमें आप आधे घंटे से भी कम में अपने जूतों को सुखा सकते हैं। फिर चाहे वो आपके बच्चे कीचड़ में गंदा करें अपने जूतों को, या तो फिर बारिश में गीला करके आए, फिर चाहे वो आपके ही जूते क्यों ना हो। तो चलिए इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़ें हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको हम कुछ नया दिखाने वाले हैं। आपको जैसे मैंने पहले ही बताया, यहाँ पे मैंने दोनों जूतों को अच्छी तरीके से धो लिया था। अब इसके पानी को निकाल दे रही हूँ। जितना भी हो सके अपने हाथ की मदद से इसके पानी को हम अच्छी तरीके से निकाल लेंगे। ये देखिए, मैंने यहाँ पे दोनों जूतों के पानी को निकाल लिया है। अब मैं यहाँ पे Newspaper ले रही हूँ। Newspaper जो कि घर पर सबके आसानी से मिल जाता है। आप चाहे तो घर पर पुराने ख़राब पड़ी हुई मैगजीन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरीके से मैं पेपर को फाड़ करके इसके अलग-अलग बॉल बना ले रही हूँ, छोटे-छोटे बॉल्स बना रही हूँ, क्योंकि यहाँ पे मैंने छोटे शूज़ लिए हैं। आपको जैसा भी आराम पड़े थोड़े बड़े साइज़ के भी बॉल बना सकते हैं। और इस तरीके से बॉल को बना बना करके हम पूरे शूज़ में अच्छी तरीके से एकदम भर लेंगे। बिल्कुल अच्छे तरीके से भरना है, कहीं पे भी कोई जगह ना रह जाए। इस तरीके से मैंने एक जूते को भर लिया। अब मैं यहाँ पे दूसरे जूते को भी अच्छी तरीके से भर लूँगी। यहाँ पे मैंने दोनों जूतों को अच्छी तरीके से Newspaper से भर लिया, लेकिन अभी इसमें एक काम बाकी है। अब हम यहाँ पे बड़े साइज का Newspaper लेंगे और जूते को इस तरीके से रख देंगे और चारों साइड से लपेट करके रख देंगे। ठीक इसी तरीके से मैं यहाँ पे दूसरा Newspaper लूंगी और दूसरे Newspaper में इस तरीके से दूसरे जूते को भी लपेट करके यानी कि फोल्ड करके अच्छी तरीके से रख दूंगी। यहाँ पे मैंने अपने दोनों जूते को रख दिया है। अब चलिए दूसरे जूते का भी नंबर आता है। इसे भी मैंने अच्छी तरीके से धो लिया है। अब इसके पानी को हाथ की मदद से इस तरीके से मैं अच्छी तरीके से निकाल लूँगी। जहाँ तक हो सके पानी निकल पाए आपसे, आप इसी तरीके से हाथ से दबा दबा करके पानी को निकाल लीजिएगा जूते के। अब मैं यहाँ पे एक पैंट लूँगी और इस तरीके से उसको फैला लूँगी। एक जूते को मैं पैंट के एक पैर में डालूंगी और दूसरे जूते को मैं पैंट के दूसरे पैर में डाल दूंगी। और अब मैं इस तरीके से दोनों जूतों को यहाँ पे बांध दूंगी। टाइटली आप भी बांधिएगा। आप चाहे तो यहाँ पे पैंट की जगह पे किसी भी तरीके के मोटे टॉवल का यूज़ कर सकते हैं या तो फिर बेडशीट का यूज़ कर सकते हैं।
जो भी आपको आसान पड़े। अगर आप टॉवेल का यूज़ कर रहे हैं तो अलग-अलग दो टॉवेल ले लीजिएगा दोनों जूतों के लिए, या तो फिर बेडशीट रहेगा तो आप बेडशीट के दोनों कोने पे इस तरीके से जूतों को बांध सकते हैं। यहाँ पे मैंने दोनों जूतों को अच्छे से टाइटली बांध लिया है। ध्यान दीजिएगा आप जूतों को अच्छे से टाइटली बांधिएगा। यहाँ पे मेरे ये न्यूज़पेपर वाले जूते हैं और ये मैंने जिसको अपने पैंट में बांधा है। अब चलिए मैं मशीन के साइड जा रही हूँ। यहाँ पे मैं इस तरीके से मशीन में इसको रख दूंगी। आप चाहे तो यहाँ पे कुछ सूखे हुए कपड़े भी इसके साथ डाल सकते हैं। ऐसा करने से आपका शूज़ और भी जल्दी सूखेगा, क्योंकि जितना भी गीलापन होगा आपके जूते का वो बाकी सूखे कपड़े एब्जॉर्ब कर लेंगे अच्छे से। ये बहुत ही अच्छा आइडिया है, आप इस तरीके से अपने जूतों को जल्दी सुखा सकते हैं। लेकिन मैंने यहाँ पे बेडशीट को निकाल लिया है। मैं खाली यहाँ पे शूज़ और पैंट जिसमें मैंने रखा है अपने शूज़ को, उसी को ही इस मशीन में डाल रही हूँ। इस तरीके से मैंने इसको ड्रायर मोड में लगा दिया है ट्वेंटी मिनट्स के लिए और यहाँ पे मेरी मशीन स्टार्ट हो चुकी है। जब बीस मिनट हो जाएगा तब मैं आपको बताऊंगी इसके आगे क्या होता है। ये देखिए बीस मिनट हो चुका है। अब चलिए हम अपने शूज़ को निकाल लेते हैं और चेक करते हैं क्या हम लोगों का शूज़ सूख गया है। आप भी सोच रहे होंगे और वेट कर रहे होंगे। चलिए फिर हम जल्दी से अपने शूज़ को खोल के देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने कितनी तेज़ी से अपने शूज़ को नॉट लगाया था, फिर भी ये हल्का सा लूज़ हो चुका है। ये देखिए मेरा शूज़ बाहर आ चुका है पैंट में से और कितना बढ़िया सूख करके रेडी हुआ है। बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं है, आप देख सकते हैं मेरे हाथ को एकदम भी इसमें नमी नहीं है। फिर भी अगर आपके शूज़ में थोड़ी बहुत नमी हो जाती है या तो फिर आपका मशीन पूरी तरीके से मशीन में ड्रायर काम नहीं कर रहा है तो आप इसको एक राउंड और भी चला सकते हैं पंद्रह से बीस मिनट के लिए। तो देखिएगा आपका शूज़ बिल्कुल अच्छी तरीके से सूख जाएगा। ये देखिए मेरा यहाँ पे दूसरा शूज़ भी बिल्कुल बढ़िया से सूख चुका है, एकदम इसमें पानी नहीं है। कितना अच्छा तरीका है ना, झटपट आप अपने हाथ से शूज़ को वॉश करिए और ड्रायर में डाल दीजिए। दो से तीन राउंड अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, पर मेरा शूज़ यहाँ पर एक ही राउंड में अच्छी तरीके से सूख चुका है। इस तरीके से हम अपने शूज़ को बहुत बढ़िया तरीके से सुखा सकते हैं सिर्फ आधे घंटे के अंदर। इस तरीके से आप किसी भी कपड़े में अपने शूज़ को रख सकते हैं, लेकिन शूज़ को रखने के टाइम पे काफ़ी अच्छी तरीके से शूज़ को बांध करके रखिएगा ताकि आपका शूज़ खुल ना जाए मशीन में। चलिए अब दूसरे भी शूज़ को हम देख लेते हैं वो सूखा है कि नहीं। मैंने इन जूतों को रात के टाइम में धो करके न्यूज़पेपर में लपेट करके रखा था। मेरा ये वीडियो जो है नाइट में ही बनाया हुआ वीडियो है। अब मैं मॉर्निंग पाँच बजे इसको खोल करके देख रही हूँ। ये देखिए ऊपर से तो बिल्कुल सूखा हुआ लग रहा है, मेरे हाथ में बिल्कुल भी पानी या नमी नहीं लग रही। अब चलिए अंदर के न्यूज़पेपर को भी निकाल करके हम चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं हमारे न्यूज़पेपर के जो बनाए हुए बॉल थे एकदम छोटे-छोटे हो गए, क्योंकि जितना भी पानी शूज़ का था न्यूज़पेपर ने एब्जॉर्व कर लिया और हमारा जूता एकदम सूख करके रेडी हो चुका है। चलिए अब अपने हम दूसरे वाले शूज़ को भी चेक कर लेते हैं। यहाँ पे मैं ऊपर के न्यूज़पेपर को हटा रही हूँ। आप देख सकते हैं न्यूज़पेपर काफ़ी सॉफ्ट हो चुका है। गीला जो भी था हमारा शूज़ उसके मॉइस्चर को उसने एब्जॉर्ब कर लिया है। इसी तरीके से अंदर वाले सारे बॉल भी काफ़ी एकदम गीले गीले हो चुके हैं। जो भी मतलब मॉइस्चर था शूज़ का सब न्यूज़पेपर ने एब्जॉर्ब अच्छे से कर लिया। और ये देखिए मेरा ये शूज़ भी काफ़ी बढ़िया से सूख करके रेडी हो गया है। कितना बढ़िया है ना, रात को धोया और सुबह हमें अपने शूज़ सूखे हुए एकदम मिल जाए।
आज हमने आपको दो तरीके बताए शूज़ को सुखाने के, बिना धूप के और बिना फैन के नीचे रखे। ये बहुत ही अच्छा तरीका है। अगर आपके पास मशीन है और आपका ड्रायर बढ़िया काम करता है तो आप मशीन में भी अपने जूतों को सुखा सकते हैं, नहीं तो फिर आप इस तरीके से Newspaper की मदद से भी अपने जूतों को रात में रखिए, सुबह अपने एकदम जूते को सूखा हुआ पाइए। बहुत ही अच्छा तरीका है। आप इस तरीके से अपने जूते को कभी भी कहीं पे भी बारिश हो या ठंडी हो, कभी भी आप पहन के जाइए बेफिक्र हो करके। अगर जूते गंदे हो जाते हैं तो आप घर पे आकर के झटपट साफ करिए और उसको सुखा लीजिए। फ्रेंड्स, आप इसी तरीके से अगर शूज़ को Washing machine में धोने का तरीका भी जानना चाहते हैं तो हमें आप कमेंट में लिख करके बताइएगा, हम उसके लिए भी एक वीडियो बना देंगे। अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को Like, share और Subscribe जरूर कर दीजिएगा और कमेंट में लिख के हमें बताइएगा कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा।